हेलो दोस्त, कुछ लोगों का कमेंट आया था सुबह से कल भी कि यूट्यूबर अपनी रोटियाँ सेकने के लिए वीडियो खाली बनाता है, क्योंकि उनको लगता है कि आखिर कब होगी ज्वाइनिंग। उन्होंने ट्विटर पर मूवमेंट किया तो इसलिए ज्वाइनिंग दिया गया। तो मैंने शुरू में ही बता दिया था कि ज्वाइनिंग किसी भी बदले से हो, बहुत अच्छी बात है कि कैंडिडेट परेशान नहीं होगा। लेकिन हकीकत इसके साथ एक और भी चलती है कि हम परेशान होते हैं, उससे जॉब नहीं मिलता। चाहे यूट्यूबर आपको अभी कह दे कि आपको जॉब मिल जाएगा, तो ये इतनी हकीकत भी नहीं है। इसमें लगती है टाइम और टाइम देता है Railway. तो मैंने बोला हमें आवश्यकता है कि हमें जल्दी जॉब मिले, लेकिन Railway तो जॉब तभी देता है जब उनकी ज़रूरत पड़ती है, सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है और उसके लिए जो फुलफिल क्राइटेरिया है वो पूरा हो जाता है। तो कुछ लोगों को अच्छा भी लगता है, कुछ को नहीं बुरा लगा। लेकिन कुछ लोगों ये भी कहे कि 2018 वाले कैंडिडेट बहुत परेशान है, क्योंकि डेढ़ साल से ऊपर दो साल होने वाले हैं और हमारी ज्वाइनिंग की प्रोसेस नहीं हो रही है। ध्यान दीजिएगा क्या कह रहे हैं, हमारी ज्वाइनिंग की प्रोसेस नहीं हो रही है। लेकिन हकीकत यही है कि 2014 वाले से भी सोचिए, आरआरबी पटना में इनका पैनल जारी छः साल बाद हुई है। वैकेंसी 2014 की थी, एग्ज़ाम 16 तक हुई, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी 16-17 में हुआ, लेकिन ज्वाइनिंग कुछ कैंडिडेट को, पाँच कैंडिडेट को 2020 में अभी भी नहीं मिला है, मिलने वाला है। तो परेशान 2018 वाले ज़्यादा थे या 2014 वाले? तो चलिए एग्जाम्पल एग्जाम्पल ही आता है, एग्जाम्पल से हम सीखते हैं और समझदार बनते हैं, न कि हम गलत भावनाओं में आप बहक कर लगता है कि हमें कहें वैसे ही होगा, उस हिसाब से देखिए। तो देखिए तेईस अप्रैल को भी एक आया था दो अब्लिक चौदह का, जिसमें आपका दो कैंडिडेट का नाम था। और आज तीन जून है, तीन जून में भी supplementary final panel for assistant loco pilot category one है। दोनों आप रिजल्ट देखेंगे और दोनों 2014 की वैकेंसी में देखेंगे तो एक तो कुछ दूसरे वाले से 2014 का है और एक देखेंगे 2012 की, जिसको बोलते हैं किसके लिए, तो ये आपका गुड गार्ड से रिलेटेड वैकेंसी की थी, यानी एनटीपीसी की थी। तो ये एनटीपीसी, एस जेईएससी और आपका एएलपी टेक्नीशियन 2012, 14 और 2014, 18 वाले कुछ सीख सकते हैं। और सीखना यही है कि आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है, क्योंकि आप परेशान होंगे उससे प्रोसेस बहुत तेज़ नहीं हो जाता। इसलिए आप एक कैंडिडेट अच्छे नॉलेज के साथ डटे रहिए। आपकी जब सिलेक्शन हुआ है तो ज्वाइनिंग होगी, लेकिन थोड़ा सा Railway में टाइम लगता है, ये हकीकत है। जब एक्सेप्ट कर ले, आज एक्सेप्ट कर ले या बाद में, इसलिए आप ज़्यादा शांति से रह सकते हैं। तो चलिए इसको देखते हैं तो क्या है इस पैनल में, सप्लीमेंट्री पैनल में। तो तेरह पाँच के डेट का ये पैनल आया हुआ है और ये वेबसाइट पे तीन जून का अपलेट अपलोड हुआ है। ध्यान दीजिएगा, कुछ लोग कह देंगे कि तेरह पाँच का है तो तेरह पाँच क्यों नहीं है। तो देखिए वेबसाइट पे हम देखें आज तीन जून में अपडेट है तो हम तीन जून को ही मानेंगे, लेकिन वहाँ पे आपका तेरह का है। और अगर इसको डाउनलोड करके देखना चाहें तो दोबारा भी आप देख सकते हैं, मैं दोबारा डाउनलोड आपके लिए सामने कर देता हूँ जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। यहाँ तेरह पाँच लिख रहा है। इसमें आप देखिए, इसमें पाँच लोगों का नाम दिया गया है, बोला गया है कि सारी प्रोसेस आपकी हो गई थी, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग के लिए पैनल दिया गया है जब आपकी होगी कंडीशन। कुछ लोग कहते हैं कि इतने दिन हो जाती है तो मेडिकल दोबारा होती है क्या? इन्होंने देखिए क्लियर लिखा है, अगर ज़रूरत पड़ी तो आपसे सब्सिट्यूट लिया जा सकता है। और यहाँ देखिए मेडिकल टेस्ट ईटीसी वगैरह, date date of birth, character certificate वगैरह सब कुछ देखा जा सकता है। लेकिन जनरली कई बार मेडिकल नहीं भी होता है, लेकिन आपको ये नहीं मान के चलना है कि हमारा मेडिकल नहीं होगा। Railway की अधिकार है, अगर करना चाहे तो करेगा, नहीं करना है तो नहीं भी कर सकता है, क्योंकि मेडिकल तो ऑलरेडी एक बार हो ही चुका था। लेकिन अगर इन चा करना चाहें तो कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए पांच कैंडिडेटों का एक सुनहरे अक्षरों में नाम है, इतनी सालों में भेजा गया है और कैंडिडेट को बोला गया है कि पर्सनली आपको इन्फॉर्म कर देंगे। ये डिटेल है, तो थोड़ा 2014 वाले के लिए थोड़ी सी सेटबैक है, लेकिन 2018 वाले के लिए थोड़ी सी संभावना है कि अभी भी होती है। थोड़ा सा वेट कीजिए, इंतज़ार, सब कुछ होगा। Thank you, धन्यवाद।